आज हम बनाएंगे बहुती तेस्टी, खुश्बुदार और काफी आसानी से बन जाने वाला चिकन पुलाओ तो सबसे पहले जिस बरतन में हमें पुलाओ बनाना है उसमें डाल लेंगे 3-4 हाई कप तेल तेल को थोड़ा सा गरम कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर और इसमें आप डाल देंगे 5-6 छिले हुए आलू आलू को हमें हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है अच्छा सा इसमें गोल्डन कलर आ जाए तब तक हम आलू को फ्राई कर लेंगे आलू अच्छी तरह से फ्राई हो गए है काफी अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है आलू में इससे निकाल लेंगे फ्लेम को आप मीडियम करेंगे और इसमें आप डाल देते हैं कुछ खड़े मसाले एक चमच काली मिर्च तीन काली बड़ी लाइची तीन से चार टुकडे डाल देते हैं दाल चीनी के पांच हरी लाइची दो डाल देंगे बाधियान की फूल दो से तीन डाल देते हैं तेज पत्ता एक चमच भर के डाल देते हैं शाही जीरा आप चाहे तो जीरा भी डाल सकते हैं अब सबी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, आदे मिनिट के लिए हमें पका लेना है तेल में, खड़े मसाले जैसे ही फ्राइ हो जाए हम इसमें डाल देंगे, दो मीडियम साइस की प्यास, स्लाइस में कटी हुई, हरी मिर्च डाल देते हैं, दर्स से बारा, ये स्लिट की हुई हरी मिर्च है, प्यास को हम अच्छी तरह से फ्राइ कर लेंगे, अच्छा सा इसमें गुलाबी कलार आ जाए, तब तक हम प्यास को फ्राइ करेंगे, अब डाल देते हैं इसमें, दो बड़े चमश वर के अधरक लेसन का पेस्ट, अधरक लेसन के पेस्ट को फ्राई कर लेंगे प्यास के साथ, इसका कच्छापन चला जाये तब तक इसे फ्राई करेंगे अब डाल देना है इसमें एक चोथाई कप भर के दही एक मीडियम qa टमाटर है, ये डाल देंगे साथी साथ इसके डाल देते हैं दो चम्मज भर के धनिया का पाउडर एक चम्मज भर के डाल देंगे खुश्बू के लिए सौफ का पाउडर अब सभी चीजों को मिक्स करते हुए हम मीडियो फ्लेम पर पका लेते हैं मसाला अच्छी तरह से भून जाए तेल इसमें सेपरेट होने लगे तब तक हम इसे पकाएंगे अब इसमें डाल देते हैं 1.5-700 ग्राम चिकन चिकन के साथी साथ डाल देंगे एक चम्मज भर के नमक अब इसे मिक्स करते हुए अच्छी तरह से हमें भून लेना है चिकन का अच्छा सा वाइट कलर आ जाए तब तक हम इसे भूनेंगे मसाली के साथ चिकन अच्छी तरह से भून गया है अब इसमें डाल देते हैं आधा कब भर के पानी और चिकन को बस 3-4 मिनिट के लिए इसे तरह से हम पकने देंगे अब इसमें हमें डाल देना है आलू जो हमने फ्राइ करके रखा हुआ है आलू डालने के बाद इसे हलका सा मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम ढखक कर पका लेते हैं 10 से 15 मिनिट के लिए medium to low flame पर चिकन और आलू को हमें पूरी तरह से नहीं पकाना है बस 80% तक पकाना है बाकी ये पकेगा चावलों के साथ इसमें डाल देते हैं चावल का डेड़ गुना पानी करीब 6 कप पानी जैसे ही बॉयल होने लगे हम इसमें डाल देंगे 1500-500 ग्राम बिगो कर धोई हुए बासमती चावल ये करीब 4 कप चावल है इसके साथी साथ डाल देंगे चावलों के हिसाब का एक चमच नमक मिक्स कर लेते हैं और इसे अब हम हाई फ्लेम पर पकने देंगे जैसे ही इसमें बॉयल आ जाए हम इसमें डाल देंगे आधा चमच भर के गरम मसाली का पाउडर बारिक कटी हुए धनिया के पत्ते डाल देते हैं थोड़े से हलकी हाथ से अब इसे मिक्स कर लेंगे अब हमें इसे दम पर पकाना है एक दम लो फ्लेम पर ठक कर दस से पंदरा मिनिट के लिए पंदरा मिनिट हो चुके हैं शावल अच्छी तरह से पक गया है ठकन हटा लेते हैं आप चाहें तो इसमें और खुश्बू के लिए केवरा वाटर भी डाल सकते हैं तो यह हमारा देखें बहुत ही टेस्टी खुश्बूदार चिकन पुलाव बनकर रेडी है इसे आप सफ कर लीजिए दही वाले रायते के साथ या फिर सलाट के साथ बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है और बनाना बहुत ही आसान है जरूर ट्राइ करें रेसिपी अच्छी लगी हूँ तो इसे लाइक शेर करें, कमेंट करें और इसे तरह की मज़दार और आसान रेसिपीज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें